नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का आपके अपने YouTube channel SB medicine में। आज अपन बात करने वाले हैं famocid 40 mg tablet के बारे में। famocid 40 mg tablet को सन फार्मा बनाता है, जिसकी जो प्राइस है वो है आठ रुपये पचहत्तर पैसे पर स्ट्रिप। ये चौदह टेबलेट की स्ट्रिप है, जिसमें जो कंटेंट डाला है वो है famotidine चालीस एम जी। इसका यूज आप स्पेशली डॉक्टर की सलाह से करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये टेबलेट आपको डॉक्टर के प्रिस्क्राइब पे सभी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगी। famocid 40 mg tablet एक H two receptor antagonist group की दवा है, जिसका use heart burn, peptic ulcer और जीआरडी यानी कि गैस्ट्रोसेफेगल रिफ्लक्स डिसीज के इलाज में किया जाता है। ये टेबलेट एक तरह से एंटासिड है जो आपके पेट में बनने वाली एसिड की मात्रा को कम करता है, आपके अगर सीने में जलन की समस्या है तो उसे कम करता है, और एसिडिटी के कारण किसी भी तरह की समस्याएं जैसे कि बदहजमी हो रही है या फिर आपको जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम की शिकायत है, प्रेगनेंसी के दौरान पेट दर्द हो रहा है, आपको अपच की समस्या हो रही है या फिर आपको पेट में gas बन रही है, तब भी ऐसी सभी समस्याओं में इस टेबलेट का यूज काफ़ी ज़्यादा असरदार है, काफ़ी ज़्यादा आपके लिए इफेक्टिव है। अगर आपको गैस्ट्रिक अल्सर या फिर non steroidal anti inflammatory drug या हेलिकोबैक्टर पाइलोरी बैक्टीरिया के कारण आपको पेट के अल्सर की समस्या है, आपको खट्टी डकारें आ रही हैं, आपके गले में जलन की समस्या है, पेट में जलन या फिर आपको बार बार मुंह में खट्टा पानी आ रहा है, तब भी ऐसी सभी समस्याओं में डॉक्टर्स आपको ये टेबलेट लेने यूज में लेने की एडवाइस आपको दे सकते हैं। अगर आपको हार्ट बर्निंग या ऐसी कोई भी समस्या है तो आप अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करके और अपने खान पान को व्यवस्थित करके मतलब थोड़ा रिलैक्स पा सकते हो। जैसे कि थोड़ा थोड़ा और कम मात्रा में आप खाएं, एकदम एक साथ में हैवी भोजन या बहुत ज़्यादा भोजन ना लें। इनके अलावा भी अगर आप ओवरवेट हैं तो अपना वजन कम करने की कोशिश करें। बहुत ही ज़्यादा तीखी तली गली चीज़ें और बाहर की चीज़ें आप अवॉइड करें और हो सके तो जूस वगैरह का जूस मतलब जूस वगैरह का यूज़ आप ज़्यादा करें और बहुत ज़्यादा चाय और अल्कोहल को आप कम कर दें तो ठीक रहेगा, या फिर उसको बंद कर दें तो और ज़्यादा बेहतर रहेगा। जान लेते हैं इस टेबलेट का सावधानी के बारे में। तो अगर आपको लीवर या किडनी डिसीज है या फिर आप प्रेग्नेंट लेडी या फिर ब्रेस्ट मदर हैं या इनके अलावा अगर आपको कोई भी सीवियर डिजीज है तो ऐसी सभी कंडीशंस में इसका यूज करने से पहले आप डॉक्टर्स को अपनी कंडीशंस के बारे में जरूर बताएं। जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो इसका जो नॉर्मल डोज है वो है एक एक टेबलेट सुबह शाम, इसे आप ले सकते हो या फिर जैसे भी आपको डॉक्टर बताएं वैसे आप इसका यूज कर लें। अब बात करते हैं इसके होने वाले साइड इफेक्ट के बारे में। तो जो कॉमन साइड इफेक्ट आपको नजर आ सकते हैं वो है दस्त लगना, चक्कर आना, कब्ज रहना, सरदर्द होना और आपको अनिद्रा जैसी समस्याएं नजर आ सकती हैं। वैसे साइड इफेक्ट कुछ टाइम लेते हैं, कुछ टाइम बाद अपने आप ठीक हो जाते हैं। हाँ, अगर आपको इनके अलावा भी कोई अदर कंडीशन क्रिएट होती है या फिर यही साइड इफेक्ट लंबे टाइम तक बने रहते हैं, तब ऐसे में आप इसका यूज बंद करके तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो Like करें, Comment करें, Share करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.